मेरे प्यारे परिवार जनों, जब हम अपनी आँखों के सामने ऐसा इतिहास बनते हुए देखते हैं, तो जीवन धन्य हो जाता है। ऐसी एतिहासी घटनाएं राष्ट जीवन की चिरन जीव चेतना बन जाती है। ये पल आव विश्मनिय है, ये च्छा अभुद्पुर्व है, ये च्छा विट्सीद भारत के संखनात का है, ये च्छा नए भारत के जैगोश का है, ये च्छा मुस्किलों के महा सागर को पार करने का है, ये च्छा जीत के चंद्रपथ पर चलने का है, ये च्छा एक सो चालीस करोड धरकनों के सामर्थ का है, ये च्छा भारत में नई उर्जा, नया विश्वास, नई चेतना का है, ये च्छा भारत के उदयमान, भाग्य के अहवान का है, अमर्थ काल की प्रथम प्रभा में सभल ताकि ये अमर्थ भर्षा हुई है, हमने धर्ती पर संकल पर लिया और चांद पर उसे साकार किया, और हमारे वेज्ञानिक साथियों ने भी कहा, इंडिया इस नाव अन दे मून, आज हम अंतरिक्ष में मैं भारत की नई उडान के साच्छी बने हैं, साथियों मैं समय ब्रिच समीट में हिस्सा लेने के लिए दक्षिन आफरीका में हूँ, लेकिन हर देश वाची की तरह मेरा मन चंद्रयान महा भियान पर भी लगा हुआ था, नया इतिहास बनते ही हर भारतिय जश्न में डूब गया है, हर गर में उत्षव शुरू हो गया है, रदे से मैं भी अपने देश वाच्चों के साथ, अपने परिवार जनों के साथ, इस उमंग और उल्ला से जुड़ा हुआ हूँ, मैं टीम चंद्रियान को, इस्रो को, और देश के सभी वैज्यानिकों को, जी जान से बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ, जिनों ने इस पल के लिए वर्षों तक इतना परिश्न किया है, उच्छा, उमंग, आनंद और भावुक्ता से भरे इस अध्भुत पल के लिए, मैं एक सो चालीस करोर देश वाचियों को भी कोटी कोटी बढ़ाईया देता हूँ, मेरे परिवार जनों, हमारे वज्ञानिकों के परिश्रम और प्रतिभा से भारत चंद्रमा के उस दक्षिनी दुरू पर पहुँचा है, जहां आज तक, दुनिया का कोई भी देश नहीं पहुँच सका, अब आज के बाद से, चांद से जुड़े, मित्थक बदल जाएंगे, कथानक भी बदल जाएंगे, और नई पिड़ी के लिए कहावतें भी बदल जाएंगे, भारत में तो हम, हम सभी लोग, धर्ती को मा कहते हैं, और चांद को मामा बुलाते हैं, कभी कहा जाता था, चंदा मामा बहुत दूर के हैं, चंदा मामा बहुत दूर के हैं, अब एक दिन वो भी आएगा, जब बच्चे कहां करेंगे, चंदा मामा बस एक तूर के हैं, चंदा हैं, अप्य छोन पी आपा, यहाँ भी आएजी और लोग, अव्यू रॉड्यावा गया तूर के पहले कि यह किए एक पेओटन।,स्टेटन।, कर दूर आपटन।,प्टन।, कर घंगे निच्टन।, कर दो भी आजिए, तूर का तूर के इन मीसित आएगा, भीजी इस वे लिए एंप बिए वेघजि टीज इस इन्डिया ग्रटों के प्रपीजिए के घ्रडों कर दो अंद्दी इस ए महां एक बार्स्टर एक अवन अवन इर्फ इस नहिट को प्रश्रいい आप को लिए इस वेडिक अंव इस दोडन इसे घ्रड लूब अंद्सक्र्ड प्रवाच को प्रेज़ है और प्रेज़ की सिरद में हैं निजर हैं प्रेज़ को सब्सक्राइब। all of humanity, and it will help moon missions by other countries in the future. I am confident that all countries in the world, including those from the global south, are capable of achieving such feats. We can all aspire for the moon and beyond. मेरे परिवार जनों, चंद्रयान महाभियान के यूपलब्दी, भारत की उडान को चंद्रमा की कच्छाओं से आगे जाएगी. हम हमारे सौर मंडल की सीमाओं का सामर्थ परखेंगे, और मानव के लिए ब्रह्मान की अनेक संभावनाओं को साकार करने के लिए भी जरूर काम करेंगे. हमने बविश्य के लिए कई बड़े और महत्वा कांशी लक्षत ताय किये हैं. जन्द ही सूर्य के विश्तरित अध्यन के लिए इस रो आदित्य एल वन मिशन लाउंच करने जा रहा है. इसके बाद शुक्र भी इसरों के लक्षों में से एक है. गगन यान के जरिये देश अपने पहले यूमन स्पेस फ्लाइट मिशन के लिए भी पूरी तयारी के साथ जुटा है. भारत बार बार ये साबित कर रहा है कि स्काई नौर्द लिमेट. साथियों, साइन्स और टेकनलोजी देश के उजवल भविश्य का आधार है. इसलिए आज के इस दिन को देश हमेशा हमेशा के लिए याद रखेगा. ये दिन हम सभी को एक उजवल भविश्य की और बढ़ने के लिए प्रेरित करेगा. ये दिन हमें अपने संकल्पों की सिद्धी का रास्ता दिखाएगा. ये दिन इस बात का प्रतीग है कि हार से सबग लेकर जीत कैसे हासिल की जाती है. एक बार फिर देश के समीव वैज्यानिकों को बहुत बहुत बढ़ाई और भविश्य के मिशन के लिए धेरोज शुब कामणाएं. बहुत बहुत धन्वाद. जीनियूस